नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे बांग्लादेश वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच होने वाले दूसरे वनडे मैच की ड्रीम इलेवन टीम और ड्रीम इलेवन प्रेडिक्शन के बारे में। और ये वाला मैच खेला जाएगा Shere Bangla National Stadium Dhaka के ग्राउंड पे 23 सितंबर को दोपहर को एक बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा। सबसे पहली बात, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम बांग्लादेश और न्यूजीलैंड के हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखेंगे, जिसकी मदद से आप अच्छी खासी स्मॉल लीग और Grand League की टीम बना सकते हो। वही देखो दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज यार लाइक वाला बटन दबा दो, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ ऐसा टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल बिल्कुल फ्री में ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि टॉस होने के बाद जो भी सारी अपडेट आएगी ना वो आपको फ्री में टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। और हाँ यार, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज लाइक वाला बटन दबा दो। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हैं और सबसे पहले हम देख लेते हैं Shere Bangla National Stadium Dhaka के जो ग्राउंड की जो Pitch Report है ना वो क्या रह सकती है। देखो दोस्तों, अगर मैं आपको एक लाइन में बोलूं ना तो हिस्ट्री के अंदर यहाँ की पिच काफी हद तक एक स्लो विकेट मानी जाती थी, जिसके ऊपर स्पिनर का काफी दबदबा देखने को मिलता था। अगर हम इस ग्राउंड की बात करें तो 116 वनडे मैचों में से 55 मैच पहले बैटिंग और 61 मैच सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। वहीं 116 मैचों के अंदर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 230 रन देखने को मिला है। वहीं अगर आप स्कोर पैटर्न भी देखोगे ना तो यहाँ पे 116 मैचों में से 200 से नीचे स्कोर 32 बार बना है, 200 से दो सौ उनचास के बीच में स्कोर उनतालीस बार बना है, 250 से दो सौ निन्यानवे के बीच में स्कोर 32 बार बना है और 300 प्लस स्कोर 13 बार बना है। वही देखो दोस्तों, इस सीरीज का जो बांग्लादेश और न्यूजीलैंड की जो सीरीज है ना, उस सीरीज का एक मैच ऑलरेडी इस ग्राउंड पे खेला गया था। हालांकि वो मैच बारिश की वजह से ड्रॉ हो गया था, लेकिन उस मैच के अंदर न्यूजीलैंड ने बैटिंग करते 135 रन बनाए थे 5 विकेट पे। उसके बाद बारिश आ गई थी। अगर हम उस मैच में टॉप प्लेयर की बात करें तो will young ने अट्ठावन रन बनाए, हेनरी निकल्स ने चौवालीस रन बनाए, वहीं मुस्ताफिजुर रहमान को 3 विकेट मिले और नासुम अहमद को 2 विकेट मिले। ये आप एक मैच का रिकॉर्ड देख सकते हो जो लास्ट वाला मैच था। हालांकि मैच पूरा नहीं हो पाया था बारिश की वजह से, लेकिन आप टॉप प्लेयर के रिकॉर्ड देख सकते हो। बाकी देखो दोस्तों, पिच के बारे में फिर से बता दूं, हिस्ट्री के अंदर यहाँ की पिच काफी स्लो विकेट मानी जाती है और अगर यहाँ पे धूप वगैरह निकल जाती है ना मैच के दौरान तो स्पिनर अच्छा खासा रोल प्ले कर सकते हैं। वहीं देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर अगर हम प्लेयरों के रिकॉर्ड की बात करें ना, देखो तमीम इकबाल ने यहाँ पे उनसठ मैच खेले हैं, दो हजार अठानवे रन बनाए हैं पैंतीस पॉइंट पांच की एवरेज से। सौम्य सरकार ने सत्रह मैचों में चार सौ तिरासी रन बनाए अट्ठाईस पॉइंट चार की एवरेज से। अनामुल हक ने इक्कीस मैचों के अंदर चार सौ बहत्तर रन बनाए इस ग्राउंड के ऊपर बाईस पॉइंट आठ की एवरेज से। उसके बाद लिटन दास ने बीस मैचों में दो सौ अट्ठासी रन बनाए इस ग्राउंड के ऊपर चौदह पॉइंट चार की एवरेज से। महमूदुल्लाह ने पैंसठ मैचों में सोलह सौ छह रन बनाए चौबीस पॉइंट सात की एवरेज से और इक्कीस विकेट भी लिए हैं। तौहीद हृदय ने इस ग्राउंड के ऊपर अभी तक कोई इंटरनेशनल वनडे मैच नहीं खेला है, लेकिन दो डोमेस्टिक मैचों के अंदर एक सौ आठ रन बनाए।
मुस्ताफिजुर रहमान ने उनतीस मैचों में इक्यावन विकेट लिए हैं और नासूम अहमद ने दो मैचों में दो विकेट लिए हैं और ये दो विकेट लास्ट वाले मैच में ही लिए थे। तो ये आपको बांग्लादेश के प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है Shere Bangla National Stadium Dhaka के ग्राउंड के ऊपर, जिसमें तमीम इकबाल का रिकॉर्ड ठीक है, पैंतीस पॉइंट पांच की एवरेज है। उसके बाद महमदुल्लाह का रिकॉर्ड भी ठीक है, एवरेज चौबीस पॉइंट सात के, लेकिन इक्कीस विकेट भी निकाले हुए हैं। उसके बाद मुस्ताफिजुर रहमान का रिकॉर्ड ठीक है और नासूम अहमद अगर यहाँ पे स्पिनर को मदद मिलती है तो काफी क्रूशियल रह सकते हैं। बाकी देखो दोस्तों, जो न्यूजीलैंड की टीम है ना, उस टीम ने अभी तक ज्यादा मैच नहीं खेले हैं, जो क्योंकि काफी यंग टीम है, इस ग्राउंड की बात कर रहा हूं कि इस ग्राउंड के ऊपर ज्यादा मैच नहीं खेले क्योंकि काफी यंग टीम है। और लास्ट वाला जो मैच था ना, वही उनका पहला मैच था, इसीलिए मैंने उन प्लेयरों का रिकॉर्ड नहीं लिखा है क्योंकि वो प्लेयर रिकॉर्ड आप खुद ही देख सकते हो। अब देखो दोस्तों, अगर हम दोनों टीमों के हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो उनतालीस हेड टू हेड मैचों में से दस मैच जीते हैं बांग्लादेश ने, अट्ठाईस जीते न्यूजीलैंड ने और एक मैच रहा है ड्रॉ, यानी नो रिजल्ट जो लास्ट वाला मैच था। अगर लास्ट के पांच सालों की बात करें तो सात मैच न्यूजीलैंड ने जीते हैं, एक मैच बांग्लादेश ने जीता है, यानी लास्ट के पांच सालों में न्यूजीलैंड का पलड़ा थोड़ा सा भारी है। अगर हम हेड टू हेड के बेसिस पे प्लेयरों की रिकॉर्ड की बात करें तो तमीम इकबाल ने न्यूजीलैंड के खिलाफ छब्बीस मैचों में छह सौ छप्पन रन बनाए पच्चीस पॉइंट दो की एवरेज से। सौम्य सरकार ने बारह मैचों में मात्र दो सौ सत्ताईस रन बनाए अट्ठाईस पॉइंट दो की एवरेज से और एक विकेट लिया है। उसके बाद महमदुल्लाह ने न्यूजीलैंड के खिलाफ चौबीस मैचों में छह सौ छिहत्तर रन बनाए हैं सैंतीस पॉइंट छह की एवरेज से और आठ विकेट लिए हैं। नूरुल हसन ने दो मैच खेले न्यूजीलैंड के खिलाफ अड़सठ रन बनाए चौंतीस की एवरेज से। मुस्ताफिजुर रहमान ने तेरह मैचों में अठारह विकेट लिए। ये आपको बांग्लादेश के प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है न्यूजीलैंड के खिलाफ। हालांकि अगर आप यहाँ पे देखते हो ना, तो यहाँ पे एक तो महमदुल्लाह सैंतीस का एवरेज कैरी करते हैं, हेड टू हेड में रिकॉर्ड अच्छा है। उसके बाद नूरुल हसन का चौंतीस का एवरेज है और मुस्ताफिजुर रहमान के अठारह विकेट है। ये तीन प्लेयर है जिनका एवरेज ठीक है, जिसमें महमदुल्लाह और नूरुल हसन का सिलेक्शन बहुत ही कम देखने को मिलेगा। हालांकि तमीम इकबाल और सौम्य सरकार भी आपके लिए सेफ ऑप्शन निकल के आ सकते हैं। वहीं अगर हम न्यूजीलैंड की तरफ से बात करें तो will young ने बांग्लादेश के खिलाफ तीन मैचों में सत्तर रन बनाए हैं पैंतीस की एवरेज से। हेनरी निकल्स ने सात मैचों में दो सौ पचपन रन बनाए बांग्लादेश के खिलाफ बयालीस पॉइंट पांच की एवरेज से। I S Sodhi ने एक मैच में दो विकेट निकाले हैं बांग्लादेश के खिलाफ। काइल जेमिनसन ने तीन मैचों में दो विकेट निकाले हैं। लोकी फर्गूसन ने छह मैचों में दस विकेट निकाले हैं और ट्रेंट बोल्ट ने ग्यारह मैचों में अट्ठारह विकेट निकाले हैं। अगर आप न्यूजीलैंड की तरफ से देखते हो ना, तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक तो विलियम की पैंतीस का एवरेज है, ठीक रिकॉर्ड है। हेनरी निकल्स की बयालीस पॉइंट पांच की एवरेज है, इसका रिकॉर्ड ठीक है। उसके बाद लोकी फर्गूसन और ट्रेंट बोल्ट, इनका रिकॉर्ड ठीक है। अगर हम हेड टू हेड के बेसिस पे बात करें तो Lockie Ferguson, Trent Boult, Henry Nicholls तीन प्लेयर ये, चौथा प्लेयर विलियम्स, पांचवा प्लेयर मुस्ताफिजुर रहमान, छठा प्लेयर महमदुल्लाह, ये छह प्लेयर आप एक टाइप से फिक्स मान के चल सकते हो। हालांकि नूरुल हसन ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल, तमीम इकबाल ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल और यहाँ पे I S Sodhi को भी आप टीम में ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों ये आपको हेड टू हेड रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है और Pitch Report मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है पीछे।
फिर भी अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो प्लीज यार वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बांग्लादेश की आपको क्या Playing 11 देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों प्रीडिक्टेड Playing 11 है, हो सकता है इस Playing 11 में किसी एक दो प्लेयर का चेंज हो जाए, उसके बारे में आपको बाद में टॉस होने के बाद टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, इसीलिए टेलीग्राम चैनल याद से ज्वाइन कर लीजिएगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अगर हम बात करें बांग्लादेश की तरफ से तो तमीम इकबाल और Liton Das high chance opener, तीन नंबर पे तंजीद हसन, ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो सौम्य सरकार, महमदुल्लाह, तौहीद हृदय और नूरुल हसन तक बैटिंग कर लेते हैं और मेहंदी हसन भी थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की बात करें तो मुस्ताफिजुर रहमान एक बॉलर, तंजीम हसन साकिब दूसरा बॉलर, नासूम अहमद तीसरा बॉलर, मेहंदी हसन चौथा बॉलर, चार बॉलर ये, पांचों बॉलिंग ऑप्शन सौम्य सरकार देखने को मिल सकता है और छठा बॉलिंग ऑप्शन आपको इनकी तरफ से देखने को मिल सकता है महमदुल्लाह, ये छह बॉलिंग ऑप्शन आपको देखने को मिल सकते हैं। हालांकि देखो दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पे Mehidy Hasan off break bowler है, Nasum Ahmed left arm orthodox spinner है। उसके बाद सौम्य सरकार मीडियम पेस बॉलिंग कर लेते हैं और महमदुल्लाह ऑफ ब्रेक बॉलिंग कर लेते हैं। तो जितने भी स्पिनर है ना ये थोड़ा क्रूशियल रह सकते हैं। बाकी देखो दोस्तों तमीम इकबाल का रिकॉर्ड ठीक है, लिटन दास का रिकॉर्ड भी ठीक है, लेकिन तंजीद हसन उन्होंने अब तक मात्र दो वनडे मैच खेले हैं जिनके अंदर सिर्फ तेरह ही रन बनाए। बाकी सौम्य सरकार काफी एक्सपीरियंस प्लेयर है, महमदुल्लाह भी एक्सपीरियंस प्लेयर है, तौहीद हृदय का इतना एक्सपीरियंस है नहीं, लेकिन नूरुल हसन है ना ये प्लेयर ग्रैंड लीग का क्रूशियल निकल के आ सकता है क्योंकि ये प्लेयर विकेट कीपिंग भी करने वाला है। बाकी ये प्लेयर इनकी बेंच स्ट्रेंथ अगर इनमें से कोई खेलेगा तो उनके बारे में आपको बाद में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। अब देखो दोस्तों इनके प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। तमीम इकबाल का अगर हम लास्ट के पांच मैचेस का रिकॉर्ड देखें तो तेरह, उनहत्तर, सात, चौदह, इकतालीस, दो मैचों में ठीक परफॉर्मेंस है, बाकी तीन मैचों में फ्लॉप है। लिटन दास की बात करें, देखो लास्ट के पांच मैचों में एक मैच में तिरपन रन है यानी एक फिफ्टी, बाकी सारे मैचों में फ्लॉप रहा है। उसके बाद तंजीद हसन की बात करें, अब तक दो ही इंटरनेशनल मैच खेले, एक मैच में तेरह रन और एक मैच में जीरो रन। सौम्य सरकार की बात करें, देखो लास्ट के पांच मैचेस की अगर हम बात करें तो बैटिंग से एक मैच में मात्र बत्तीस रन और दो मैचों में एक एक विकेट निकाले हुए हैं, यानी इस प्लेयर का परफॉर्मेंस भी थोड़ा एवरेज देखने को मिल रहा है। उसके बाद महमदुल्लाह की बात करें, देखो दोस्तों महमदुल्लाह का परफॉर्मेंस थोड़ा सा कंसिस्टेंट है, लास्ट मैच में आठ रन थे, उससे पहले बत्तीस, इकतीस, बीस, तिहत्तर रन और एक विकेट, यानी देखो यार एक मैच को छोड़ दो तो ठीक ठाक रन भी बना रहा और एक आधी विकेट भी निकाल के लेके जा सकते हैं। उसके बाद तौहीद हृदय की बात करें, देखो दोस्तों एशिया कप के कुछ मैचों के अंदर तौहीद हृदय ने काफी कमाल का परफॉर्मेंस दिया था। अगर हम रिसेंट फॉर्म की बात करें तो चौवन रन, बयासी रन, दो रन, जीरो रन, बीस रन, लास्ट के दो मैचों में अच्छा परफॉर्मेंस था, उससे पहले लगातार तीन मैचों में फ्लॉप थे। उसके बाद नूरुल हसन की बात करें, देखो नूरुल हसन का अगर आप रिसेंट फॉर्म देखोगे ना तो बत्तीस, बीस, पैंतालीस, चौवालीस, चौबीस, काफी अच्छी बैटिंग से कंट्रीब्यूशन है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये प्लेयर विकेट कीपिंग भी करेगा, उससे एक्स्ट्रा पॉइंट दे सकता है। उसके बाद मेहंदी हसन की बात करें, देखो यार लास्ट के अगर आप पांच मैचेस की बात करो तो उनतीस रन दो विकेट थे लास्ट मैच में, उससे पहले छह रन एक विकेट, उससे पहले तीन रन जीरो विकेट और उससे पहले सात रन दो विकेट थे इस प्लेयर के, यानी बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है। उसके बाद Nasum Ahmed left arm orthodox spinner है, लास्ट के पांच मैचेस की बात करें तो एक मैच में दो विकेट है, एक मैच में तीन विकेट है। ये जो दो विकेट है ना ये लास्ट वाले वनडे मैच की जो पूरा नहीं होता उसके अंदर थे, उसके बाद टी हसन साकिब है, right arm fast medium pacer है, अभी तक दो वनडे मैच खेले, एक में जीरो विकेट, एक में दो wicket. Mustafizur Rahman right arm fast medium pacer, last के पांच मैचेस की बात करें तो तीन विकेट, तीन विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट। बाकी देखो दोस्तों बांग्लादेश की तरफ से अनामुल हक अगर खेलते हैं तो अपने करियर में 45 मैचों में बारह सौ अट्ठावन रन है, उनतीस पॉइंट पांच के एवरेज से। रिशद हुसैन अगर खेलते हैं तो लेग ब्रेक स्पिनर है, लिस्ट ए के तीन मैचों में पांच विकेट है। जाकिर हसन खेलते हैं तो लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, एक सौ तीन लिस्ट ए के मैच खेले जिसमें छब्बीस सौ तिरसठ रन उनतीस पॉइंट बानवे की एवरेज से। और खलील अहमद अगर खेलते हैं तो सैंतालीस मैचों में चौसठ विकेट है लिस्ट ए के। खलील अहमद का रिकॉर्ड थोड़ा सा प्रोमिसिंग दिखने को मिल रहा है, right arm fast medium pacer अगर मौका मिलता है तो। बाकी ये आप बांग्लादेश के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देख सकते हो, जिसमें एक महमूदुल्लाह का रिकॉर्ड मेरे को ठीक देखने को मिल रहा है, उसके बाद नूरुल हसन का रिकॉर्ड ठीक है, मेहंदी हसन का रिकॉर्ड ठीक है, नासूम अहमद का रिकॉर्ड ठीक है और मुस्ताफिजुर रहमान का रिकॉर्ड ठीक है। उसके बाद तमीम इकबाल एक एक्सपीरियंस प्लेयर है, सौम्य सरकार बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा तो ये प्लेयर भी थोड़ा इंपॉर्टेंट निकल के आ सकता है। यानी हमें इन्हीं इन्हीं पांच छह प्लेयरों में से किसी चार या तीन प्लेयरों को चूज करना पड़ेगा टीम बनाने के लिए। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं न्यूजीलैंड की आपको क्या Playing 11 देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों न्यूजीलैंड की अगर आप बात करो ना तो न्यूजीलैंड ने काफी यंग स्क्वाड भेजी है बांग्लादेश के टूर के ऊपर। आप कह सकते हो कि न्यूजीलैंड की ए टीम है ये एक टाइप से। अब अगर हम न्यूजीलैंड की Playing 11 की बात करें तो फिन एलन और will young होगी ओपनर। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Henry Nicholls, Chad Bow, Tom Blundell, Rachin Ravindra और कोल मैकोंकी और काइल जेमिनसन तक थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की बात करें तो Trent Boult, Lockie Ferguson, I S Sodhi, Kyle Jamieson, चार बॉलर ये, पांचवा बॉलर रचिन रविंद्रा और छठा बॉलिंग ऑप्शन के पास है कोल मैकोंकी। यहाँ पे कोल मैकोंकी ज्यादा ओवर की बॉलिंग कर सकते हैं क्योंकि ऑफ ब्रेक बॉलर है। अगर आप बांग्लादेश की टीम में देखोगे ना यहाँ पे, तो यहाँ पे एक लेफ्टी बैट्समैन, दो लेफ्टी बैट्समैन, तीन लेफ्टी बैट्समैन और अगर हम बात करें तो आपको तीन चार लेफ्टी, चार लेफ्टी बैट्समैन देखने को मिल रहे हैं। तो ऐसे में कोल मैकोंकी ज्यादा ओवर की बॉलिंग भी कर सकता है और डिफरेंशियल भी निकल के आ सकता है। ग्रैंड लीग के अंदर बहुत कम बंदे ध्यान देंगे। बाकी देखो दोस्तों Trent Boult, Lockie Ferguson, I S Sodhi, Kyle Jamieson, Rachin Ravindra, ये पांच मेन बॉलर है। छठा बॉलिंग ऑप्शन कोल मैकोंकी और ये प्लेयर हमने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि ज्यादा बॉलिंग कर सकता है। उसके बाद फिन एलन, will young है। फिन एलन का रिकॉर्ड थोड़ा सा खराब है, लास्ट मैच में will young ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, हेनरी निकल्स ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया था। उसके बाद टॉम ब्लंडेल इनकी तरफ से विकेट कीपिंग करेंगे तो उससे भी एक्स्ट्रा पॉइंट दे सकते हैं। अब इन प्लेयरों का रिसेंट फॉर्म देख लेते हैं। फिन एलन की अगर हम बात करें तो लास्ट के पांच मैचों में मात्र एक मैच में इक्यावन रन है, बाकी सारे मैचों में फ्लॉप रहे। Will young की बात करें तो लास्ट मैच में ही बांग्लादेश के खिलाफ अट्ठावन रन बनाए थे, उससे पहले चौबीस, बारह, तैंतीस, उनतीस, यानी ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे रहे हैं। उसके बाद हेनरी निकल्स की बात करें तो लास्ट मैच में चौवालीस थे, उससे पहले इकतालीस थे, उससे पहले चार थे, उससे पहले छब्बीस और उससे पहले तैंतीस। अगर आप लास्ट के पांच मैचेस की बात करो तो एक मैच को छोड़ दो, बाकी हर मैच के अंदर इस प्लेयर का अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। उसके बाद देखो दोस्तों चाड बो है, लास्ट के पांच मैचेस की बात करें तो मात्र एक मैच में इक्यावन रन है, बाकी सारे मैचों में फ्लॉप रहे हैं। टॉम ब्लंडेल की बात करें, अगर आप लास्ट के पांच मैच देखोगे ना तो एक मैच में पैंसठ रन है, बाकी सारे मैचों में फ्लॉप रहे हैं, लेकिन विकेट कीपिंग करेगा तो उससे एक्स्ट्रा पॉइंट दे सकता है, तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट निकल के आ सकता है। रचिन रविंद्रा देखो यार लास्ट मैच के अंदर बांग्लादेश के खिलाफ जल्दी आउट हो गए थे, हालांकि वो मैच पूरा भी नहीं हो पाया था, लेकिन आपको बता दूं यहाँ पे अगर स्पिनर को मदद मिलती है ना तो रचिन रविंद्रा यहाँ पे left handed batsman plus left arm orthodox spin bowling कर लेते हैं और ऐसे में प्लेयर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का भी एक अच्छा दावेदार निकल के आ सकता है।
उसके बाद कोल मैकोंकी है। देखो यार, अगर आप कोल मैकोंकी का लास्ट के चार मैचों में बैटिंग का परफॉर्मेंस देखोगे तो एक मैच में चौसठ रन है और एक मैच में छब्बीस रन है और विकेट भी मात्र यहाँ पे एक ही निकाला हुआ है। लेकिन यहाँ पे अगर स्पिनर को मदद हुई ना तो ये प्लेयर दो तीन विकेट निकाल सकता है, क्योंकि सामने वाली टीम में चार लेफ्टी बैट्समैन और ये ऑफ ब्रेक बॉलिंग करता है। काइल जेमिनसन की बात करें, right arm fast medium pacer है, लास्ट के पांच मैचों में मात्र दो मैचों में एक एक विकेट निकाला है। आईएस सोडी की बात करें, लेग ब्रेक स्पिनर है, लास्ट के पांच में से अगर आप एक मैच छोड़ दो तो हर मैच में विकेट निकाले हैं। Lockie Ferguson right arm fast medium pacer और कप्तान भी यहाँ पे न्यूजीलैंड की टीम का, और लास्ट के पांच में से तीन मैचों में विकेट निकाले हैं। और Trent Boult left arm fast medium pacer और लास्ट के पांच में से हर मैच में विकेट निकाले हैं, पांच विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, चार विकेट, चार विकेट। ये प्लेयर भी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का अच्छा दावेदार निकल के आ सकते हैं। उसके बाद न्यूजीलैंड के कुछ और प्लेयर है, जैसे डीन फॉक्सक्रॉफ्ट है, right handed batsman, off break bowler है, लिस्ट ए के तीस मैचों में आठ सौ चालीस रन, पैंतीस की एवरेज से उन्नीस विकेट है। ये प्लेयर भी थोड़ा क्रूशियल रह सकता है अगर खेलता तो। एडम मिलने अगर खेलता तो हमें टीम में लेना ही लेना पड़ेगा, मस्ट अगर खेलता है तो। पैंतालीस वनडे मैचों में पचास विकेट है, पावर प्ले के अंदर धमाकेदार बॉलिंग कर सकता है। उसके बाद डैन क्लेवर राइटी बैट्समैन है, लिस्ट ए के तिहत्तर मैचों में अठारह सौ अठावन रन है, इकतीस पॉइंट उनचास के एवरेज से। और ब्लेयर टिकनर अगर खेलता है तो इस प्लेयर को भी हमें टीम में लेना पड़ेगा, तिरपन वनडे मैचों में तिरसठ विकेट, यानी अगर इनमें से एडम मिलने खेले या ब्लेयर टिकनर खेले तो हमें डायरेक्ट हम टीम में ले लेंगे। बाकी डैन क्लेवर ग्रैंड लीग का रिस्की ऑप्शन और डीन फॉक्सक्रॉफ्ट आपके लिए ग्रैंड लीग का अल्ट्रा रिस्की ऑप्शन निकल के आ सकता है। लेकिन लेकिन डीन फॉक्सक्रॉफ्ट की एक चीज क्या है कि ऑफ ब्रेक बॉलिंग करता है, अगर खेलता है तो ये विकेट भी निकाल सकता है। तो ये आपको न्यूजीलैंड के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है, जिसमें अगर आप देखो तो विल यंग, हेनरी निकल्स का रिकॉर्ड ठीक है, उसका बाद रचिन रविंद्रा क्रूशियल रह सकता है, उसके बाद Kyle Jamieson, I S Sodhi, Lockie Ferguson, Trent Boult और कोल मैकोंकी, हमें इनमें से ही मेन प्लेयर चूज करने हैं। हालांकि यहाँ पे अगर आप बात करो तो टॉम ब्लंडेल भी आपके लिए ऑप्शन निकल के आ सकता है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं टीम और टिप्स की। देखो यार, मैंने थोड़ी सी रिस्क की टीम बनाई है, बाकी जो सेफ टीम होगी ना वो मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा टॉस होने के बाद और कंडीशन को देख के, क्योंकि कंडीशन ही मैटर करेगी कौन सी टीम पहले बैटिंग कर रही है, कौन सी टीम पहले बॉलिंग कर रही है। अगर न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग कर रही हो तो न्यूजीलैंड के पास काफी कमाल कमाल के बॉलर है, तो ऐसे में हो सकता है बांग्लादेश ज्यादा लंबा स्कोर खड़ा ना कर पाए। लेकिन अगर यहाँ पे न्यूजीलैंड पहले बैटिंग कर रही है उस केस के अंदर ये मैच थोड़ा रिस्की भी हो सकता है। तो ये चीज मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूं पाऊंगा। अभी के लिए मैंने रिस्की टीम बनाई है। विकेट कीपर में नूरुल हसन को लिया, बैटिंग में हेनरी निकल्स को लिया, ऑलराउंडर में सौम्य सरकार, रचिन रविंद्र और मेहंदी हसन को लिया और बॉलिंग में Trent Boult, Lockie Ferguson, Mustafizur Rahman, Nasum Ahmed और I S Sodhi को लिया है। यहाँ पे मैंने दस प्लेयर चूज किए, ग्यारह प्लेयर काइल जेमिनसन हो सकता है, तमीम इकबाल हो सकता है, कोल मैकोंकी हो सकता है और टॉम ब्लंडेल हो सकता है। ये आपकी चॉइस रहेगी। यहाँ पे नूरुल हसन का मैंने थोड़ा सा रिस्क लिया है, अगर आपको सेफ जाना हो तो यहाँ पे आप टॉम ब्लंडेल लेके यहाँ पे आप कोल मैकोंकी ले सकते हो, काइल जेमिनसन ले सकते हो, या फिर तमीम इकबाल ले सकते हो, will young भी ले सकते हो। कैप्टनसी की बात करूं, मैंने कैप्टनसी रचिन रविंद्रा को दी है, वाइस कैप्टनसी या तो मैं हेनरी निकल्स को दूंगा या मैं यहाँ पे ट्रेंट बोल्ट के बारे में सोच रहा हूँ, या मेरे पास एक मेहंदी हसन भी एक ऑप्शन है वाइस कैप्टनसी का। और ग्रैंड लीग के अंदर अगर आप टीम के अंदर कोल मैकोंकी को लेने का रिस्क लो तो इसको वीसी बनाने का एक आधी टीम में रिस्क ले सकते हो, ये आपकी चॉइस रहेगी। बाकी देखो दोस्तों फाइनल टीम मैं आपको टेलीग्राम पे ही दे पाऊंगा।